हेलो Granny के फेवरेट बच्चों, आपका स्वागत है आपके favourite gaming YouTube channel Game Definition में। और आज सिर्फ आपकी खास डिमांड पर हम लोग आ गए हैं अपनी प्यारी Granny के घर पे। और यहाँ हमें Granny के साथ साथ Grandpa भी फ्री में मिलेंगे। तो चलो जल्दी से उनसे मिलने चलते हैं। ओ तेरी की, ये कौन सा कमरा है? मैंने तो आज तक नहीं देखा। OMG, ये कैसी कांटों वाली खतरनाक अलमारी है। मैं इससे थोड़ा दूर हो जाता हूँ। और ये कैसा अजीब सा बटन है। ओहो, ये अलमारी तो फुल्ली ऑटोमेटिक है। मगर यहाँ पर तो आवाज हो गई, तो धोती उठाकर भागो, क्योंकि Granny कभी भी यहाँ आती होगी। मगर एक सेकेंड, ये क्या चीज है? Door lock. Wow friends, अभी अभी मेरे दिमाग में एक खुराफाती आइडिया आया। तो हम लोग इस डोर लॉक को उठा लेते हैं और अब हमें थोड़ी देर करना होगा इंतजार।
हाँ आ जाओ Granny आ जाओ, ये फटे ढोल की आवाज यहीं कहीं से आ रही थी।
तो चलो दोस्तों, अब हम जल्दी से जाकर Granny और Grandpa को वहां लॉक कर देते हैं। हा हा हा, Granny नॉक नॉक।
कौन है बेटा?
मुर्गा।
मुर्गा कौन?
जो फंस गया।
हाँ फंस तो हम गए हैं। आज कह रहा है मुर्गा, कल कहेगा अंडा भी दो। ना बाबा ना, मैं नहीं दूंगा।
ओके Grandpa, मैं तो चलता हूँ, आप दोनों अंदर बैठकर मुर्गा उड़ तोता उड़ खेलो। दोस्तों, आपके बुलाने पर हम लोग यहाँ तो आ गए और आते ही हमने Granny और Grandpa को मजा भी चखा दिया। और आप लोगों की सबसे ज्यादा डिमांड थी कि डोर एस्केप करो, मगर इस डोर पर तो बहुत सारे लोग हैं, लगता है ये काम थोड़ा मुश्किल होगा। और वैसे भी आसान काम हम करते ही कहाँ है। तो इसी बात पर वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो। और हमें इसको खोलने के लिए क्या चाहिए होगा? क्रोबार, पैडलॉक की, और यहाँ पर तो डोर हैंडल भी नहीं है और उसके ऊपर बिजली के साथ साथ लोहे का पिंजरा भी लगा हुआ है। ये तो बहुत मेहनत का काम है। तो चलो इस दरवाजे को तोड़ने के लिए कुछ जुगाड़ लगाते हैं। तो हम लोग पहले Granny के किचन में जाकर पेट भरकर खाना खाएंगे। और लगता है अवन में पिज्जा होगा। OMG, pizza तो जलकर स्टन गन बन गया। देखता हूँ ऊपर भुजिया नमकीन पड़ी है क्या। ओ तेरी की, अपने को तो क्रोबार मिल गया। इससे तो मैं Granny के पूरे घर को तोड़ दूंगा। आज यहाँ पर कुछ भी नहीं बचेगा। इस वाले बक्से में क्या है? ओहो, ये तो खाली है। चलो उस तरफ जाकर कुछ ढूंढते हैं। ओ शिट, अब तो आवाज हो गई। मगर रुको रुको, ये तो यहाँ पर बिजली का मीटर है और अगर हम लोग इसकी वायर को काट देंगे तो पक्का मेन डोर की बिजली भी बंद हो जाएगी। मगर इसके लिए तो हमें कटिंग प्लायर चाहिए होगा।
उसे तो हम बाद में ले आएँगे, मगर पहले इस क्रोबार का काम तो कर ले। और मुझे याद है कि इसी कमरे में एक बक्सा होता है। देखो, कहा था ना मैंने, ये बक्सा यहीं पर रहता है। और इसके अंदर क्या है? ओ मारा ताऊ दे, यहाँ पर तो तेल पड़ा है। अब इस तेल से क्या मैं मेन गेट की मालिश करूँगा? चलो छोड़ो इसको, और अब हम जल्दी से जाकर मेन गेट को भी खोल देते हैं। लो, ये दरवाजा तो खुल गया, और अब मेन डोर की बारी। वो देखो, हम तो इस शॉर्टकट से इतनी जल्दी दरवाजे के पास आ गए। तो हम लोग जल्दी से इन लकड़ी के फट्टों को हटा देते हैं, और जहां तक मुझे याद है नीचे भी एक बक्सा मिलता है, तो हम लोग जल्दी से जाकर उसको भी खोल देते हैं। और हमें थोड़ा चौकन्ना भी रहना होगा। देखो, वो रहा अनमोल बक्सा। ओ तेरी की, हमें तो यहाँ पर कटिंग प्लायर मिल गया। अब आएंगे ना स्वाद। चलो अब हम लोग जल्दी से Granny के इस घर की सारी बिजली की तार काट देते हैं, मगर सबसे पहले मेन डोर की सप्लाई को काट देते हैं। कहाँ गया? यहीं कहीं तो था वो मीटर। हाँ ये रहा। हम लोग बिना टाइम बर्बाद किए फटाफट इस तार को काट देते हैं। और अब मैं जाता हूँ नीचे मेन गेट को देखने के लिए। आ Granny, दोस्तों ये तो हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ गई है।
बेटा टेंशन मत लो, मैं सैनिटाइजर से हाथ धोकर आई हूँ।
तो फिर इन्हीं हाथों से गर्मा गर्म चाय तो पिला दो।
हाँ बेटा क्यों नहीं, तुम कहो तो चाय के साथ साथ छिपकली के गर्मा गर्म पकौड़े भी बना दूं।
भागो दोस्तों, लगता है Granny पागल वागल हो गई है। भला छिपकली के पकोड़े कौन बनाता है?
अरे मेरी बात तो सुनो, मैं साथ में धनिया और पुदीना की चटनी भी दूंगी।
दोस्तों अब तो हम इस पगलू Granny से बच गए।
बेटा बाहर आ जाओ वरना चाय ठंडी हो जाएगी।
चलो छोड़ो दोस्तों Granny की चाय, और चलो हम वो करते हैं जिसके लिए यहाँ आए हैं। देखो हमें तो डोर हैंडल मिल गया, तो चलो अब जल्दी से जाकर इसको मेन गेट में लगा देते हैं। और हमें Granny से भी बचकर रहना होगा, कहीं ऐसा ना हो कि वो हमें पकड़कर छिपकली के पकोड़े जबरदस्ती खिला दे। तो हम लोग जल्दी से इसको दरवाजे में लगा देते हैं। और अब तो हम लोग आ, ग्रैंडपा!
ओए छोकरे, मेरी घरवाली ने तेरे लिए इतने प्यार से चाय और पकोड़े बनाए हैं, तू खाता क्यों नहीं?
अरे वो ना ग्रैंडपा, आज मैं घर से खाना खाकर आया था, इसलिए अभी भूख नहीं है।
हाँ बेटे, तू जरा एक बार छिपकली के पकोड़े खाकर तो देख, उंगलियां चाटता रह जाएगा। ओहो, मेरे मुंह में तो अभी से पानी भी आ गया। यम यम।
फ्रेंड्स, ये ग्रैंडपा ऐसे नहीं मानेंगे, इनको अभी बिजली का झटका देता हूँ।
हाँ, मेरा छिपकली के पकोड़े अब ठंडे हो जाएंगे।
अरे कहाँ गए ग्रैंडपा, दिखते क्यों नहीं? देखो ये बेचारे तो यहीं नीचे सो गए, तो इनकी ये खास सिक्योरिटी की को मैं ले लेता हूँ। और चलो अब जल्दी से जाकर उस ताले को भी खोल देते हैं जिसकी ये चाबी हमारे पास है। देखो ये रहा सिक्योरिटी रूम और इस चाबी का काम तो हो गया। अब जरा ऊपर जाकर देखते हैं कि ऊपर क्या छुपा रखा है Granny ने। ओहो, यहाँ पर तो सिर्फ दरवाजे हैं, मगर ये सिक्योरिटी रूम के दरवाजे हैं दोस्तों, तो जरूर इनमें कुछ खास छुपा होगा। और देखो हमें तो यहाँ हैंड व्हील भी मिल गया, तो जल्दी से इस शॉर्टकट से नीचे जाते हैं और इस हैंड व्हील का सही से उपयोग करते हैं। दोस्तों ये हैंड व्हील की सही जगह तो हमें बेसमेंट में ही मिलेगी। और क्या आपको पता है कि ये हैंड व्हील लगाने के बाद वो जो मेन डोर के ऊपर लोहे का पिंजरा बना हुआ है ना, वो हट जाएगा। तभी तो हम लोग Granny के घर से फुर्र हो जाएंगे। अभी आपको दिखाता हूँ कि वो पिंजरा तो हट भी गया होगा और देखो वो तो ऊपर छत से चिपक गया। अब तो हमें सिर्फ इस पैडलॉक को खोलने के लिए एक चाबी ही चाहिए, मगर वो हमको कहाँ मिलेगी? ऐसा करता हूँ ऊपर वापस सिक्योरिटी रूम में जाकर चेक करता हूँ, क्योंकि वहां एक कमरा अभी भी बच गया था। हो Granny, अब तुम कहाँ से आ गई? दोस्तों Granny को भी स्टन गन का झटका दे देता हूँ।
बेटा वो पकौड़े।
Granny पकोड़े वकोड़े छोड़ो और अब तुम आराम करो, आराम, इसे अपना ही घर समझो, ठीक है?
ठीक है।
तो चलो दोस्तों अब हम लोग जल्दी से जाकर उस सिक्योरिटी रूम में चेक करते हैं। चलो भाई जोर लगाकर ऊपर चढ़ जाओ। देखो अभी ये वाला दरवाजा तो बचा हुआ है। OMG, यहाँ पर तो एक खुफिया जेल है, कहीं Granny हमें पकड़कर यहीं पर बंद ना कर दे। और देखो वहां पर एक लाल बटन क्यों है भाई? मुझे लगता है उस बटन को दबाने से ये दरवाजा खुल जाएगा। तो चलो अब हम लोग जल्दी जल्दी अपनी स्टन गन से वहां निशाना लगाते हैं। ओहो हो, देखो ये चूहे का पिंजरा तो खुल भी गया। चलो अब हम लोग अंदर जाते हैं। आहा, ये क्या है? मुझे लगता है कि इसमें Granny का खजाना छुपा होगा, तो मैं इसे अपने दांतों से काट देता हूँ। आई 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 आई, आई, ये तो टूट ही नहीं रहा दोस्तों। लगता है मेरे टूथपेस्ट में नमक नहीं है, तो मैं फटाफट नीचे जाकर कटिंग प्लायर लेकर आता हूँ। फ्रेंड्स आज तो इस बक्से को खोलकर आप और हम दोनों माला माल हो जाएंगे।
देखो मिल गया। तो चलो अब वापस ऊपर जाकर देखते हैं कि उस बक्से में क्या होगा, क्योंकि मुझसे तो इंतजार ही नहीं होता। और आज तो यहाँ का सारा खजाना लूट कर हम घर जाएंगे और वहां पर बैठकर आराम से पनीर के पकोड़े खाएंगे और थोड़े से पकोड़े Granny को भी दे देंगे। तो मैं जल्दी से इसकी सारी चैन को काट देता हूँ। हाँ! खोदा पहाड़, निकला चूहा, वो भी मरा हुआ।
अरे बेटा, मैं चूहा नहीं, पड़ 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 दादा हूँ। बोले तो सुपर से भी ऊपर वाला ग्रैंडपा। अच्छा, अपना ध्यान रखना। Okay bye.
अरे सुपर ग्रैंडपा कहाँ गए? ओए, ये क्या सोने की चाबी पड़ी है, वो भी तिजोरी की। दोस्तों अगर चाबी सोने की है तो सोचो तिजोरी में क्या-क्या होगा। तो चलो जल्दी से नीचे जाकर तिजोरी को ढूंढते हैं, बस वो Granny और ग्रैंडपा मुझे ना ढूंढ लें। और दोस्तों ये सब बातें छोड़ो और जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपका फेवरेट एस्केप कौन सा है। और देखो हमें तो मिल गई तिजोरी, मगर ये क्या, यहाँ तो एक और चाबी मिल गई। ओ my God, ये तो पैडलॉक की है, इसी की तो हमको तलाश थी। तो चलो जल्दी से दरवाजे पर लगे इस पैडलॉक को खोल देते हैं। फ्रेंड्स, क्या अब हमें Granny के घर से चले जाना चाहिए? अगर हाँ तो जल्दी से बोलो यस।
ओ Granny, ये जा नहीं रहा, जल्दी से प्लेट भर के छिपकली के पकोड़े ले आओ।
नहीं अंकल जी, मैं तो जा रहा था। Okay bye.
ओए ग्रैंडपा, कहाँ गया वो बच्चा?
मामा मामा, मुझे लगता है वो वीडियो को लाइक करने गया होगा।
हाँ हाँ, लाइक तो सबको ही करना चाहिए। और बच्चों, मेरे Granny 3 वाले घर पर भी कभी आओ ना।
हाँ Granny, हम जरूर आएंगे, लेकिन सिर्फ तब जब मेरे दोस्त इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर शेयर करेंगे।
हाँ बच्चों, जल्दी आना, मैं तुम्हारे लिए वहाँ केक और चॉकलेट का पहाड़ बनाऊंगी। और ग्रैंडपा, जल्दी से इस बच्चे को लपक कर पकड़ लो।
भागो भागो भागो, और सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। Okay bye.